दोस्तों, मार्केट में जब आउट परफॉर्म करना शुरू होता है तब आईटी सेक्टर का अच्छा खासा पार्टिसिपेशन रहता है, करेक्ट। और यहाँ पे जब भी आप लोग बा, बात करोगे कि लीडिंग स्टॉक जो है इसी सेक्टर का जब भी परफॉर्मेंस करना शुरू करता है तो उसके साथ बाकी स्टॉक भी जो है, बाकी नंबर टेन मतलब टॉप टेन स्टॉक है उसके साथ ही परफॉर्म करता है। लेकिन आपको पता चलेगा कि जो भी लीड लीडिंग स्टॉक जैसा परफॉर्म करता है, जिस हिसाब से आगे बढ़ता है, पिछले वाला स्टॉक जितना उसके नीचे में जो रैंकिंग में है उसी स्टॉक उतना ज़्यादा परफॉर्म नहीं कर पाता है। और आज ही ऐसे ही एक स्टॉक के ऊपर बात करेंगे जिसका नाम है टेक महिंद्रा। और हम लोग का टेक महिंद्रा के ऊपर क्या स्ट्रैटेजी होना चाहिए और इसमें इन्वेस्टमेंट में हम लोग का क्या डिसीजन होना चाहिए, कौन सा प्राइस रेंज में ये ट्रेड करेगा और कौन सा फेज में अभी भी अभी है, और एक एक करके बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग फंडामेंटल और फिनेंशियल दोनों देखेंगे, उसके साथ साथ टेक्निकल में टेक्निकल में जाके वहाँ पे हम लोग एक कंक्लूजन निकालेंगे। नमस्कार दोस्तों, Market Delight में आपका स्वागत है। मैं आपको लेके चलता हूँ fundamental analysis of Tech Mahindra. जैसे कि आप लोग को पता है ये एक टेलीकॉम सर्विस का जायंट है, राइट। तो टेलीकॉम सर्विस के ऊपर काम करता है और इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर भी करता है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, और या उसके साथ साथ सर्विस प्रोवाइड भी करता है, करेक्ट। और उसके उसके साथ जो अभी भी जो जो भी एमर्जिंग सेक्टर है that is retail and logistic, उसके ऊपर भी ये काम कर रहा है, मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर भी काम कर रहा है और उसके साथ साथ हेल्थ केयर और लाइफ साइंसेस के ऊपर भी काम कर रहा है। तो अगर आप लोग देखोगे तो मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से एक लार्ज कैप कंपनी है, सिक्सटी फोर थाउजेंड करोड़ का कंपनी है और इसका आर ओ सी अगर देखा जाए रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड तो आपको बाईस परसेंट लगभग दिखेगा, twenty two point three five percent. अगर इसका पीयर्स के साथ अगर कंपेयर करोगे लास्ट पाँच साल का आर ओ सी अगर ऑन एन एवरेज आप लोग निकालोगे तो हाईएस्ट आपको दिख जाएगा एल एन टी इन्फोटेक का, करेक्ट। और सॉरी सबसे ज़्यादा दिख जाएगा आपको टी सी एस का, उसके बाद एल एन टी इन्फोटेक का। अगर उसके साथ साथ अगर आप लोग कंपेयर करोगे तो तीन की चार नंबर पोजीशन में आप लोग का टेक महिंद्रा आ जाता है, बट विप्रो से ज़्यादा है। विप्रो अगर नाइनटीन है लास्ट पाँच साल का आर ओ सी, तो उससे ज़्यादा आपको टेक महिंद्रा मिल जाएगा, करेक्ट। उसके बाद अगर आप लोग प्रॉफिट लॉस में अगर चलोगे आप लोग तो आपको एक कंसिस्टेंटली ग्रोइंग प्रॉफिट देखने के लिए मिलेगा, लेकिन मार्च 2020 में थोड़ा सा थोड़ा सा कम उसका प्रॉफिट दर्ज किया हुआ है। और उसके हिसाब से अगर आप लोग कैश फ्लो देखोगे तो तीन साल का हिसाब से कैश फ्लो पॉजिटिव दिखेगा आपको और पाँच साल के हिसाब से भी आपको पॉजिटिव दिखेगा। तो because it is a service sector company, इसमें कैश फ्लो का कोई दिक्कत रहता नहीं है। इन लोग का अच्छे से cash flow, free cash flow और नेट कैश फ्लो अच्छा खासा मेंटेन करके रखते हैं। सबसे आ, मुश्किल की बात है यहाँ पे प्रोमोटर होल्डिंग जो है थर्टी फाइव परसेंट है, करेक्ट। और यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो बाकी जो स्टेक होल्डिंग किसके साथ है तो आप लोग प्रोमोटर के साथ देखोगे thirty five point eight three percent आज अब जून टू थाउजेंड ट्वेंटी, और एफ I के पास प्रोमोटर से भी ज़्यादा होल्डिंग्स है, स्टेक होल्डिंग है, that is thirty nine point six two percent, correct. और डी आई ए के पास अगर आप लोग देखोगे कि thirteen point zero three percent है और यहाँ पे पब्लिक के पास भी इलेवन परसेंट के लगभग है, करेक्ट। तो यहाँ पे कोई शेयर होल्डिंग में उतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी के बात नहीं है। हाँ, यहाँ पे मानता हूँ कि मैं, आप लोग बोलोगे कि यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग तो लेस है, बट कैसे हम लोग इसमें उतना सस्टेन हो पाए because of F I holding. F I holding अगर अच्छा है तो यहाँ पे आप लोग का एक अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट में डिसीजन यहाँ पे आप लोग को मिल सकता है, करेक्ट। और यहाँ पे जब भी हम लोग डेट की बात करते हैं तो 2817 करोड़ का डेट है जो कि बहुत कम है, और डेट टू इक्विटी रेशियो निकल के आता है 0.13 और 0.1 जो कि सॉरी 1 जो है हम लोग का थ्रेशोल्ड उससे बहुत कम है, आप लोग बोल सकते हो लगभग वन ऑफ टेंथ है, राइट। और यहाँ पे प्लेस परसेंटेज जीरो है, कोई दिक्कत की बात नहीं है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो अगर आर ओ ई अगर देखोगे because डेट कम है तो 19.13% तो आपको ठीक ठाक दिखेगा। तो ये था हम लोग का फंडामेंटल, और आप लोग को पता चल गया होगा कि कैसा कंपनी है। अगर आप लोग रेटिंग देने के लिए बोलोगे तो नाइन आउट ऑफ टेन इसको मिलेगा, कोई दिक्कत की बात इसमें नहीं है, पूरा क्लीन चिट कंपनी है, राइट। उसके बाद हम लोग टेक्निकल पे चलते हैं। यहाँ पे वन डे चार्ट में आप लोग को दिख जाएगा कि अच्छा खासा इंटेंसिटी के साथ ये चढ़ा हुआ था, फिर यहाँ पे इंटेंसिटी टूटा और नीचे आने के लिए कोशिश भी किया बट आ नहीं पाया। फिर अभी भी यहाँ पे उतना ज़्यादा इंटेंसिटी नहीं है, फोर्स नहीं है ताकि ये आगे बढ़ सके, करेक्ट। और इसको कंफर्मेशन करने के लिए इसका जो अपर वाला टाइम फ्रेम है दैट इज वन वीक. अगर वन वीक में हम लोग चलेंगे तो यहाँ पे एक नेगेटिव ट्रेंड आप लोग को देखने के लिए मिलेगा, और यहाँ पे कॉर्नर प्रोड्यूस हुआ है जैसे कि twenty seventh of July two thousand twenty में, तो उसके बाद इसका जो इंटेंसिटी है वो टूटता हुआ नज़र आ रहा है, करेक्ट। और यहाँ पे अगर हम लोग वन मंथ का भी चार्ट देखेंगे तो वन मंथ का चार्ट के हिसाब से आप लोग को दिख जाएगा कि यहाँ पे भी एक नेगेटिव ट्रेंड का शो कर रहा है, जो कि एक नेगेटिव साइन आप लोग बोल सकते हो, एक बियर साइन है। और यहाँ पे अगर वन मंथ में अगर नेगेटिव साइन है, बाकी दो में भी दिख रहा है, तो एक बार आप लोग का नीचे के लिए आने के लिए कोशिश करेगा। अगर आप लोग रेंज की बात करोगे तो एक बार ये सिक्स थर्टी टू और सिक्स थर्टी के लेवल भी एक बार बहुत जल्द टच कर सकता है। उसके बाद मैं आपको ले लेके चलता हूँ ट्वेंटी टू हंड्रेड, जो कि Long term investment के लिए एक अच्छा खासा चार्ट पैटर्न होता है। तो यहाँ पे रिवर्स ट्रायंगल में कोई उतना ज़्यादा शार्पनेस नहीं था पिछले बार। अगर यहाँ पे क्रॉस कर लेता है एक बार में तो यहाँ पे एक आप लोग को अच्छा खासा मल्टीबैगर पैटर्न देखने के लिए मिल सकता है। बट आज पर द बाकी चार्ट पैटर्न हम लोग को अभी लग लगेगा नहीं कि यहाँ पे कोई अच्छा खासा शार्पनेस के साथ रिवर्स ट्रायंगल बनेगा। तो यहाँ पे जब भी आप लोग को जब भी बन जाए, यहाँ पे क्रॉसओवर हो जाए, तो आप लोग एक बार इसी चैनल में एक पोस्ट के द्वारा आप लोग को अपडेट कर दिया जाएगा, सो that आपके पास अच्छा से इन्फॉर्मेशन पहुँच सके, करेक्ट।
उसके बाद यहाँ पे मैं कैंडल स्टिक के बात करूँगा। कैंडल स्टिक में आप लोग को दिख जाएगा कि यहाँ पे जो भी सिक्स सिक्सटी सिक्स, छः सौ छियासठ वाला लेवल को पार किया हुआ था और इसके साथ वॉल्यूम भी सपोर्ट में था, करेक्ट। और यहाँ पे आप लोग को जैसे देख, देख पाओगे कि वॉल्यूम सपोर्ट में था, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा गैप अप ओपनिंग हो गया था बोल के यहाँ इसको कंप्लीट करने के लिए नीचे आ गया था। जब भी भी सिक्स आपको अगर दिखेगा तो six sixty six same level को अगर पार कर लिए, कर इसको ये कर दे और अच्छा वॉल्यूम के साथ कर दे, तब जाके इसमें अच्छा खासा इजाफा आ सकता है प्राइस में। बट यहाँ पे आप लोग को दिखेगा कि जो भी दोनों ग्रीन कैंडल बना है उतना ज़्यादा वॉल्यूम सपोर्ट में नहीं है। और एक बार आप लोग को 623 वाला लेवल, 624 वाला लेवल और, और एक बार देखने के लिए मिल सकता है। जैसे कि हम लोग को यहाँ पे 630 का लेवल दिख रहा था, तो यहाँ पे 624 का लेवल दिख रहा है, मतलब आसपास सात रुपये का डिफरेंस में एक लेवल आप लोग को देखने के लिए मिल सकता है। जैसे कि आप लोगों को पता चल रहा है कि एक, एक चार्ट पैटर्न दूसरा चार्ट पैटर्न को अच्छे से कंफर्मेशन दे रहा है और ये सबसे अच्छा होता है for the technical analysis, correct. और यहाँ पे जैसे कि आप लोग को दिख रहा है एक बियरिश डाइवर्जेंस बना हुआ है, एक लोअर हाई बना हुआ है और यहाँ पे हायर हाई बना हुआ है। ये कंप्लीट बियरिश डाइवर्जेंस है और इसका इम्पैक्ट अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है और जब भी ख़त्म होगा तब तक आप लोग को एक बार वही सेम, मतलब ये थोड़ा सा शार्पनेस नहीं है बोल के यहाँ पे वही 640 और उसके थोड़ा सा नीचे तक लेवल भी आने के लिए दिख सकता है आज पर डाइवर्जेंस, करेक्ट। और इसके बाद अगर हम लोग देखेंगे निफ्टी के साथ कोरिलेशन, तो कोरिलेशन कोफिशिएंट आपका निकल के आता है 0.84, ठीक है। तो उसका मतलब कि निफ्टी के साथ जो भी आपका व्यू रहेगा उसके साथ साथ टेक महिंद्रा का व्यू होना चाहिए। और यहाँ पे आप लोग को अगर दिखेगा तो 0.84 एक अच्छा कोरिलेशन कोफिशिएंट है। अगर निफ्टी का व्यू आपको आपके लिए आगे बुलिश है तो आपका टेक महिंद्रा के ऊपर भी व्यू बुलिश होना चाहिए, करेक्ट। तो यहाँ पे मैं आपको समराइज कर दूँ एक बार। सबसे पहले इसका अगर फंडामेंटल देख लिया जाए तो बहुत अच्छा इसका मार्केट का पकड़ है और मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से एक लार्ज कैप कंपनी है और इसका जो भी डाइवर्सिफाई हुआ है काफ़ी रिटेल सेगमेंट में, लॉजिस्टिक सेगमेंट में, फिर manufacturing, health care, life sciences, telecom, तो यहाँ पे आप, आपका बहुत अच्छा खासा एक्सप्लोजर मिल रहा है। और यहाँ पे जो भी हम लोग फिनेंशियल कैलकुलेट किए तो बहुत अच्छा खासा फिनेंशियल दिख रहा है। थोड़ा सा दिक्कत की बात हो सकता है in the case of the promoter holding, तो यहाँ पे आप लोग को एक बार सोचने का ज़रूरत है, करेक्ट। और technical analysis के हिसाब से तीनों टाइम फ्रेम में वन डे, वन मंथ और वन वीक, तीनों में हम लोग एक थोड़ा सा नेगेटिव ट्रेंड दिख रहा है, तो यहाँ पे नीचे आने के लिए कोशिश में है, और जो कि यहाँ पे लेवल निकला 630। और यहाँ पे मल्टीबैगर पैटर्न अभी तक क्रिएट नहीं किया हुआ है, आगे करेगा नहीं करेगा हम लोग को आगे देखना पड़ेगा। अगर चैनल के साथ आप लोग जुड़े हुए हो तो एक बार आप लोग को अपडेट मिल जाएगा और यहाँ पे अब आप लोग को सही से इंफॉर्मेशन आप गैदर कर पाओगे। तो यहाँ पे अगर कैंडल स्टिक के साथ जो देखेंगे जो कि हम हमारा सबसे रिलायबल पैटर्न होता है तो 624 एक लेवल यहाँ पे टच करने के लिए कोशिश में रह सकता है। उसके बाद यहाँ पे डाइवर्जेंस में आप लोगों को कंफर्मेशन मिल गया होगा एक बियरिश का, बियरिश मूव का, जो कि अच्छा खासा रिजल्ट दिखा सकता है टुवर्ड्स डाउन ट्रेंड, करेक्ट। तो यहाँ पे भी एक रिवर्स आपका बियर ट्रेंड मिलेगा। तो यहाँ पे और, और एक तो जो भी निफ्टी के साथ कोरिलेशन है, तो निफ्टी के साथ कोरिलेशन यहाँ पे नेगेटिव है। अगर निफ्टी नीचे जाता है तो टेक महिंद्रा भी नीचे जाएगा और ऊपर जाता है तो ये भी ऊपर जाने के लिए कोशिश करेगा। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि ये पांचों से लगभग सबके सब यहाँ पे नेगेटिव ट्रेंड ही आप लोग को दिखाया और आप लोग का आशा करता हूँ कि आप लोग को ये technical analysis समझ में आया होगा। अगर अच्छा लगा है तो एक बार लाइक कर दीजिए और चैनल में अगर नया है तो एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए, सो that आपका भी इसमें कुछ भी यहाँ पे इंफॉर्मेशन शेयर किया जाए आप लोग के पास पहुँच सके। और आप, आपका अपना और अपना फैमिली का और अपना पोर्टफोलियो का सबका ख्याल रखिए और अगले वीडियो के लिए मेरे को इजाज़त दीजिए। Thank you, thank you so much.